नमस्कार दोस्तों मैं हूँ अनिस गुपता अब देख रहे हैं टिक टेकनोलोजी प्लस चैनल आज की दोस्तों इस वीडियो में हम एक V9 ओपन मेल मोटर को वांडिंग करने वाले हैं जो की तीन एच्पी के जिसके बोड़ी कुछ इस प्रकार साब को दिख जाती है ठीक है और इस मोटर की रिवांडिंग करने वाले तो आज की वीडियो खास उन लोगों के लिए जो नए नए हैं नए नए लोग वायरिंग जो है सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो में यह लोग यह वीडियो देखते हैं सुरू से लेकर लाश्ट तक तो 100% मैं दावा करता हूं यह मैं कहता हूँ कि इस वीडियो को देखने अग बाद उनको है 90 परसंट जो है जरूर आ जाएगी क्योंकि आज की इस वीडियो में हम फुल डिटेल में वायरिंग करने वाले हैं कि यह नई लोग है नए लोग वायरिंग शीखना चाहते हैं करना चाहतें तो कैसे उन लो किस तरह से कोईल करना चाहिए कैसे थू करना चाहिए तो मुझे उमीद है जो फूल पसंद आएगी और याप शीखना चाहते हैं तो पूरे फूल इस वीडियो को पूरा लाश्ट सुरू से लेकर लाश्ट तक देखिए तभी आपको समझ में आएगा वरना कुछ भी आपको और समय नहीं आने वाला तो यदि वाइरिंग आप सीखना चाहते हैं तो आज की यह वीडियो जो है शुरू से लेकर लाश्ट तक देखिए यदि आप वारिंग सीखना चाहते हैं तो चलिए बिना टाइम वेश्ट किया शुरू करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले माना कि आप एक नए आद में हैं यानि कि आपने कई थोड़ा बहुत मोटर रिवांडिंग करना शीखा है या किसी दुकान पर जाते हैं तो यदि मैं बोल दो कि आपको इस वाइरिंग इस मोटर की मतलब रिवांडिंग करना इसकी पिछ है 10-12 इसक तो आप कैसे आप इसको रिवांडिंग करना चाहिए शुरुवात में क्या क्या आपको करना चाहिए चलिए में बताता हम तो सबसे पहले आपको क्या करना है कुछ इस प्रकार से साइड पट्टा जो है बना लेना है अब देख सकते हैं इस साइड पट्टा को यहां पर ल इसकी पीछे 10.12, तो आपको क्या करना है, एक छोटा सा वायर ले लेना है, कोईल से निकलना चाहिए सबसे, तो आपने यहां से उठा लिया, ठीक है, आप कहीं से भी उठा सकते ही, यहां से आपने गिनना चालू किया, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, और 10, यहां से, यहां तक आपने स्टार्ट किया ठीक है तो आपको कुछ इस प्रकार का वायर लेना है जहां पर आपने एक से दस में वायर को है डाल देना कुछ इस प्रकार से थोड़ा सा लंबा काटना है ठीक है फिर आपको दोनों साइड कुछ इस प्रकार से सेप लेना है थोड़ा सा इस साइड भी लेन नहीं आपने इसप एर यहाँ पर понял सो यहां पर कर देना है कुछ प्रकार कर दियाँ फिर आपको क्या कर ना यहां पर निकाल देनाँ तो प्रकार से हमने इस वाइर को यहां पर निकाल दिया है और इस माप क्या करना आपको फर्मे में उस Pan 00859 उसके बाद दोस्तों यहां पर हमने फर्मा बांद लिया है आपको क्या करना है simply यह जो wire है इसको आपको यानि कि यहां पर 4 coil है यहां पर हम 10 की coil बनाएंगे यहां पर 12 यहां पर 12 और यहां पर 10 की ठीके तो यहां पर कुछ इस प्रकार से इस coil को बांद देना है जहां पर बंधा हुआ था यदि इसको आपको छोटा बड़ा करना है तो यहां पर छोगल के खर्मे से और फिर सही से इसको बांद लेना तो यहां पर हमने coil size पहले से सेट करके रखी थी फिर आपको क्या करना है चलिए coil कैसे बनाते हूं वह पर आपको बता आता हूं तो कॉल कैसे बनाना है चलिए सबसे पहले बताता हूं सबसे पहले आपको यहां पर रख लेना है आप नीचे भी देख सकते हैं हमने कुछ इस परकार से box रखा है यहां पर बीच में pipe रखा हुआ है और यहां BOIRE निकलता है धीक है यह बालले है और फिर आपको यहां पर बांदेना है फर्म्य में बेच में कहीं पर भी बांद सकते चलिए मैं बीच में देता हूं और फिर यहां पर जीरो कर लेना है। फिर उसके बाद प्रेकर का कपड़ा कपड़े में का कड़ना है बहुत ही याजिस ज्या होता है य। जैसे सारे विइल थोड़ा लग करने ही बहुत ही आसानी चेक फिर आपको यहां पर इस खाते पर कुछ प्रकार स een औरमें कुछ प्रकार से पकड़ना और एक प्रक यहां के से करिंग में यहां पर एक सब्सक्राइब यहां पे elli यहां पर 45 टर्न डाल देने हैं जैसे कि ना choice 45 है तो चलदी जलदी बना लेते हैं ठीक है तो आपने यहां पर 45 टन देख सकते हैं मसीन पर डाल दिए तो आपको क्या करना है यहां से वायर जो को उठा के एक से बारा वाली पिछ में लगा देना और फिर यहां से 145 टन डाल देने हैं सकते हैं यहां पर 45-45 दोनों में हमने टन डाल दी और फिर आपको क्या करना जहां से यहां से आपने इस साइड से यहां पर उठा के यह वायर जो है यहां पर जॉइंड किया तो आपको इसी साइ से उठाना ठीक है आपने यहां पर दा कर प्रसे इसी साइड में future देना और इसमें भी 45 टन डाल देने हैं कि तो यहां पर भी 45 टन डाल चुके हैं और फिर से ओठा कि यहां भी 45 टन डाल देने हैं है तो जाहते हैं Ha packing S standing 45 तरने डाल दी है कि फिर दोस्तों उसके बाद कोईल बनाने के बाद यहाँ पर इन सभी कोईल को कुछ इस प्रकार के छोटे वायर के तुकड़ों से बांद देना है ताकि एक टर्ण जो है एक कोईल के टर्ण दूसरे कोईल से ना मिले तो कुछ इस प्रकार वायर की रिंग बांदने के बाद आपको छेड़ा यानि कि वायर का तार थोड़ा से लंबा यानि कि इतना लंबा आपको रखना है कट कर लेना ठीक है और फिर आपको क्या करना है इस फर्मे को खोल के कोईल निकाल लेने फिर इस कोईल को सभी कोईल को बाहर निकाल लेना है तो उसके बाद हमने आपको कुछ इस प्रकार से कोईल बना ली है अब देख सकते हैं तो देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से हम ने बना लिए और जो वायर की रिंगे हैं इनको हमें एक वायर की रिंग हमने बाओन दी दिए एक्साइट करना है और फिर आपको इस वायर को यहां पर तंगा देना है अब हमारे पास यहां पर वाइरिंग करने के लिए कुछ इस प्रकार के पेपर है तो आपको क्या करना है सिंप्ली जैसे इसकी पीछे एक से दस तो यहां से उठाना एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो और दस यहां से और यहां में पेपर डाल देना है ठीक है कुछ इस प्रकार से पेपर यहां पर डाल देना है एक सीधा करके डालना है और इस पेपर को आपको इस प्रकार से उल्टा करके यहां पर डाल देना है ठीक है एक से दस में कुछ इस प्रकार से पेपर डाल दिये आप यदि गिनना चाहें तो गिन सकते हैं यह एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ और दस एक से दस में पेपर डालने के बाद आपको क्या करना सबसे छोटी कोईल यानि कि एक से दस की कोईल कुछ इस प्रकार से उठानी है ठीक है इसका जो इनर तार हो राइट साइड में रखना है यानि कि चले में दूर से थोड़ा दिखा देता हूं सकते ह यह वाइर जो होना चाहिए ठीक है फिर को अपको उतना ही मोड़ना है जितना की इस पेपर में आ जाए लेकिन अभी देख सकते हैं बड़ी कोईल है इसलिए घुसने में टाइम लगेगा इसलिए इस कोईल को थोड़ा सा कुछ इस प्रकार से सीधा करना है थोड़ा सा एस इन दोनों से उंग्ली ऊंग्लीय से रखना है यानि को कॉईल को आपको लगी अंगूठा और इस दो ओंग्ली से पकड़ना है skills प्रकार से इसको भी और इसको भी और पिर अराम से धक्ता कुछ प्रकार से लगाना है I should keep तो देख सकते हैं coil यहाँ पर डल चुकी है कुछ इस प्रकार से coil को डालने के बाद यह जो right side में inner तार निकलता है इसको उंगलियों में फसा के यहाँ पर कुछ इस प्रकार से रख देना है इसको ऐसे खुला मत छोड़ना नहीं तो कहीं पर लड़के यह छिल जाएगा फिर आपका बोड़ी जो है सोट बताएगा फिर बोड़ी को क्या करना है घुमाना है ठीक है फिर थोड़ा खीच के आपको दो उंगली रखना है यहां पर और ऐसे थोड़ा सा खीचना को कि यदि दो चार्ट टरंस बाहर हो तो वहां अंदर की तरफ अंदर में घुश जाए फिर कोईल देख सकते हैं अंदर पहुंच गई है फिर आपको श्टिक लेना है और को अंदर थोड़ा सा दबा के यहां पर डाल देना है कुछ इस प्रकार से ठीक है इस प्रकार डाल के और यहां पर भी इस साइड भी यहां पर डाल देना ठीक है अब आपको यहां पर ध्यान एक अंगूठ यहां पर और एक अंगूठ यहां पर और फिर आपको इस साइट थोड़ा खीच के और ऐसे दबाना ठीक है कैसे दबाना है चली बताता हूं कुछ इस प्रकार से दबा देना है और यहां पर भी आप अच्छा ना आए तो तो कुछ इस प्रकार से यहां पर से भी आ चुका है आपको यानि कि यह स्वेब जो है यहां पर इस लोट के बीच में नहीं आना चाहिए आप देख सकते हैं यहां पर खुला यह रहना चाहिए तभी जो है लास्ट ग्रूप यहां पर घुसेगा नहीं तो लास्ट ग्रूप पिठाने में आपको बहुत ज्याद दुनों साइड तो एक से दस की कौइल कुछ इस प्रकार से इंस्टोल हो चुकी और सेंप तो आपको क्या करना है जश्ट यहां पे और यहां पे कोईल बिठाई हुई है उसके जश्ट उपर आपको यहां पे और यहां पे पेपर बिठा देना है ठीक है और फिर इसके उपर कुछ इस प्रकार से इस पेपर को उल्टा करके मोड़ के डालना होता है तो यहाँ पे डाल दिया हमने यहां पे यह जो तार जो है यहाँ प illum oral label से झवान्ट है आप हैं और इस तार को को अपको रैट साइड में ही यहाँ पर कर लेला है यानि कि आहें एक से बारा कह पि delivery यहाँ तो वाइर आना चाहिए और एसको भी खुछ्छ १्टल्ड करना है और पिर नुकिला कर लेना और देख सकते हैं इहां राइट साइड में जाना चाहिए और आपको कुछ इस प्रकार से रखना है पेपर की बीच में नीचे वाला फेपर थोड़ा सा बाहर रखना है आपको फिर आपको यहां पर रखना है और यहां पर डाल देना कुछ इस प्रकार से ठीक है फिर एक से बारा की कॉयल भी इंस्टॉल हो चुकी है फिर बोडी को घ साइस हीजना थाकि यहाँ पर बाहर हुए लगा देते हैं में जाइँ पर यहाँ निटा को निकाल के फिर इसी तरह लेना है का अपको दो अंगली यहाँ है यहाँ पे यहां पर और नीचे की के साइट दबा देना है तो देख सकते हैं ऐसा ही से पाई यानि कि एक भी स्लोट के बीच में नहीं आना चाहिए दबना नहीं चाहिए एक भी स्लोट कॉइल से ठीक है तभी आप वायरेंग जो है अच्छे से कर पाएंगे कुछ इस प्रकार से आपको सेप लेना है फिर फिर बोडी को आपको राइट साइट में यैई लेसी साइड में किसी साइण आप घूमा सकते हो यहां पर छोड़ देना है और एक यहां पर और दूसरी को यहां पर और यहां पर डाल देना है आप यहां नहीं करना कि यहां से गिन सकते एक दो तीन चार पांच छे साथ नो दस और यहां पर यहां पर बिल्कुल भी गलत हो जाएगा इसलिए दो कोईल हैं तो यहां पर को सब्सक्राइब देना है इसलिए यहां पर यहां पर डाल देना है और उसके बाद आप गिन भी सकते हैं जाय optical गीन आपको एक-एक छोड़ना तो अब उसके बाद फिर से छोटी वाली कोईल लेले लेना है तो उसी कोईल का यह जो रॉट सीरह है आउटर ईनर तार सोली निकलता है अब देख सकते हैं इनर तार उसको आसे राइड साइड करके फिर से उसके बाद इंस्टॉल करनी होते ही कोईल ठीक है तो आप देख सकते हैं अंदर पेपर के अंदर रखके फिर दोनों उंगली कुछ इस प्रकार से रखके अंदर से थोड़ा सा धक्का लगाना है तो कोईल आसानी से इस्टॉल हो जाती इसमें कुछ प्रोब्लम नहीं होती कुछ भी ज्यादा करने की जरूरत नहीं होती थोड़ा दिमाग लगाना होता है तो बहुत यह असानी से वायरिंग जो हमारी कंप्लीट हो जाती है ठीक है फिर बोड़ी को घुमाना है और कुछ इस प्रकार से दो उंगली लग रखके फिर निकल जाते हैं फिर ले लेना है तो यदि से पच्छा नहीं आ तो दोनों साइट कुछ इस प्रकार से दबा के आप अंगूठे से भी दबा सकते हो ठीक है और सेप कुछ इस प्रकार से लेकर बोड़ी को घुमाके फिर इस साइड भी अच्छे से से इसका ले लिए जाता है तो एक से दस की चूता हुआ है उसमें हमें पेपर को ढाल देना है दोनों साथ एक सीधा पेपर डालना है और एक उल्टा पेपर डालना है और आप गिन भी सकते हैं चली गिना देता हूं तो यहां पर एक, दो, तीन, चार, पांथ, छे, साथ, आट, नो, दस, गैरो, और बारा, एक से बा आउटर तार एक नीचे की कोई से निकलता है और एक उपर की कोई से निकलता है ठीक है तो आपको क्या करना है यह वाला जो वायर है वह आपको करना है कि इस लोट में जाए और यह वाला जो वायर है आपको करना है इस लोट में जाने यानि कि दोनों को क्रोस में जाना है यह और थोड़ा सा नूं कौईला करना है और देख सकते हैं यहाँ वायर जो है इस सथा में लें लेना और नीचे वाला इस इस साइट के कोईल में लें लेंदया है फिर उसको पेपर के मूह पे रखना है फिर आपको वैसे उंगली दो चार उंगली की जरूरत होती है पांचे उंगली की यहां दोनों छोटी उंगली उपर रखना है यहां गूठा नीचे रखना है और यहां उंगली उपर रखना है यहां गूठा नीचे रखना है उस प्रकार से पकड़ना है और फिर थोड़ा थोड़ा करके ही आप धक्का लगा दीजिए बहुत ही असानी से कोईल जो है डल जाती है ठीक है फिर बोडी को घुमा लेना है फिर दो उंगली रखते यहां पर थोड़ा सा कोईल को अंदर धकेल देना है देख सकते हैं एक भी टंड जो हमारा बाहर नहीं रहता है फिर इस्टिक लगा देना है दोनों साइड और रिंग को निकाल के फिर वैसा ही आपको से ले लेना है साइड में फिर बोडी को घुमा के इस साइड भी वैसा ही सिर्फ ले लेना है देख सकते हैं एक से दस की एक दस बारा की पिछ की कोईल जो हमने एक बार इंस्टोल कर दी है यानि कि एक ग्रूप जो हमने इस वीडियो में और लास्ट दो ग्रूप भी आपको अगली वीडियो में जल्द इंस्टोल करने का वीडियो आएगा जरूर ठीक है तो आगे का पार्ट टू और पार्ट थ्री भी आपको अगले अपते जल्दी से देखनों को मिल जाएगा